Hey guys, once again welcome to my channel Education Hub. और इस वीडियो में हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री का चैप्टर टू राजा किसान और नगर। फ्रेंड्स, ये इस चैप्टर का पार्ट थर्ड होगा और पिछले इस चैप्टर के पार्ट्स देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस पार्ट में हम करेंगे जो चैप्टर टू में सरदार और सरदारी के बारे में दे रखा है। सरदार और सरदारी में फ्रेंड्स बिल्कुल भी कंफ्यूजन हो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जो डिफरेंस इसमें है वो बहुत माइनर सा डिफरेंस है और वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत ध्यान से देखना। सो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं सरदार के बारे में। सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति होता है। सरदार जो होता है वो एक व्यक्ति होता है जो कि बहुत शक्तिशाली होता है, जिसका पद वंशानुगत हो भी सकता है और नहीं भी। वंशानुगत मतलब पहले उसके दादा, फिर फादर, मतलब ग्रैंडफादर, फादर, फिर वो, फिर उसके सन, इस तरीके से जो वंशानुगत परंपरा चली आती है, दादा, पिता, पुत्र, उसका पुत्र, उसका पुत्र, इस तरीके से जो परंपरा होती है उसे वंशानुगत कहते हैं। तो सरदार जो शक्तिशाली व्यक्ति होता है उसका पद वंशानुगत भी हो सकता है और नहीं भी। अब जो उसको समर्थन करते हैं, उसके समर्थक जो होते हैं फ्रेंड्स, वो उसी के खानदान के लोग होते हैं। सरदार के काम क्या होते हैं, उसे क्या कार्य करने होते हैं, वो मैं अभी आपको बता रही हूँ। सो फ्रेंड्स, सरदार का कार्य है विशेष अनुष्ठान का संचालन करना, युद्ध के समय नेतृत्व करना, विवाद सुलझाने में मध्यस्थता की भूमिका निभाना। मतलब जो भी विशेष अनुष्ठान होते हैं उनका संचालन करना, युद्ध के समय अपना नेतृत्व देना, किस तरीके से युद्ध करना है, और विवाद जो होते हैं उनको सुलझाने में मध्यस्थता की भूमिका निभाना, दोनों पक्षों से बात कर कर किसी नतीजे पर पहुंचना, ये सारे कार्य होते हैं फ्रेंड्स सरदार के। और वो जो होता है वो मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं फ्रेंड्स सरदारी की ओर। प्लीज़ ये बिल्कुल भी ना सोचे कि सरदार अगर व्यक्ति होता है शक्तिशाली तो सरदारी कोई शक्तिशाली औरत होती होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सरदारी राज्य को कहा जाता था तमिल क्षेत्र में, जो साउदर्न एरिया है वहां पर सरदारी कहा जाता है राज्य को। जैसे चोल, चेर, पांडे जैसी जो सरदारियां थी, जो राज्य थे, उनका उदय हुआ दक्षिण में। और जो फ्रेंड्स ये चोल, चेरा, पन, पांडे किंग मतलब पांडे राज्य थे, इनके बारे में अगर आगे आप जाके आप पढ़ते हैं, हिस्ट्री पढ़ते हैं, इंग्लिश ऑनर्स करते हैं, वहाँ पर भी इनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, Chola kingdom, Chera kingdom, Pandya kingdom. तो ये राज्य होते हैं फ्रेंड्स और इन्हीं को सरदारी कहा गया।
अब फ्रेंड्स आप लोगों की बुक में दे रखे हैं कि जो जनता थी वो राजा के बारे में कैसा सोचती थी। हालाँकि हमारे पास विवरण तो बहुत कम है जो जनता के विचारों को दर्शाएँ, परंतु जातक और पंचतंत्र जैसी जो कथाएँ हैं उनसे हमें थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त होती है। और गंध तिंदु ये एक जातक कथा है जिससे पता लगता है कि एक राजा की प्रजा उससे बहुत दुखी रहती थी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा करों की मांग करते थे और वहाँ के लोगों को सही तरीके से अपना जीवन निर्वाह करने के लिए भी पैसे नहीं मिल पाते थे। अब फ्रेंड्स राजा से प्रजा दुखी रहती थी, लेकिन क्वेश्चन उठता है कि राजा और प्रजा का तनावपूर्ण रिश्ता क्यों था? वो जैसे मैंने बताया कर, क्योंकि राजा बड़े-बड़े करों की मांग करते थे जिससे शासक परेशान थे। नहीं, ये गलती हो गई यहाँ पर, जनता परेशान थी या जो भी वहाँ के लोग थे रहने वाले, वहाँ के नागरिक परेशान थे। तो बेसिकली यही तनाव का कारण रहा कि वो बड़े-बड़े करों की मांग करते थे। और फ्रेंड्स I hope आप लोगों को सरदार और सरदारी का डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं कि इस टाइम में उपज बढ़ाने के कुछ तरीके सामने आए। ये क्वेश्चन भी आया है टू थाउजेंड एटीन में I think आया है ये फर्स्ट, फर्स्ट उसमें फर्स्ट टर्म के जो एग्जाम होते हैं उसमें उपज बढ़ाने के तरीके क्या थे। तो फ्रेंड्स उपज बढ़ाने के तरीके बढ़ने लगे धीरे धीरे। क्या हुआ कि हल का प्रचलन शुरू हो गया। बेसिकली एग्जाम में क्वेश्चन I think ये था कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उपज बढ़ाने के कौन-कौन से तरीके सामने आए। या क्वेश्चन को घुमाकर भी दे सकते हैं फ्रेंड्स, आपके सामने कंफ्यूज नहीं होना है। तो हल का प्रचलन शुरू हो गया फ्रेंड्स। गंगा और कावेरी की जो घाटियां हैं, आपको पता है गंगा भी बहुत, गंगा के आसपास का जो एरिया है वो बहुत उपजाऊ है और कावेरी के आसपास का एरिया भी, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती थी। गंगा एंड कावेरी, वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती थी, तो वहाँ पर खेती करने के लिए या भूमि की जुताई करने के लिए वहाँ पर हल का प्रचलन शुरू हो गया। उसके बाद आता है फ्रेंड्स लोहे के फाल का हल का, लोहे के फाल का प्रयोग। तो फ्रेंड्स जो उपजाऊ भूमि होती है वहाँ पर जुताई करने के लिए लोहे के फाल का प्रयोग होने लगा। जुताई के लिए होता था बेसिकली। ये आपकी बुक में दे रखा है, लेकिन आपको एग्जाम में जब लिखना है तो कैसे लिखना है। मान लो बेसिकली क्वेश्चन फोर मार्क्स का ही आता है, तो आपका फर्स्ट पॉइंट बनेगा हल का प्रयोग, सेकंड पॉइंट बनेगा लोहे के फाल का प्रयोग, थर्ड पॉइंट बन जाएगा आपका कुदाल वाला, कुदाल का प्रयोग और फोर्थ बन जाएगा सिंचाई माध्यम विकसित करना, सिंचाई माध्यम विकसित हुए। अब आप ये लिखकर नहीं छोड़ दोगे, आपको एक नंबर मिलेगा मुश्किल से। आपको ये लिखकर हल का प्रचलन उसे अच्छे से अंडरलाइन करके उसके बाद आप यहाँ से लिखना शुरू करोगे हल का प्रचलन कहाँ शुरू हुआ, उसका क्या प्रयोग होता था। सेकंड पॉइंट, लोहे के फाल का प्रयोग यहाँ होता था, कुदाल का प्रयोग प्रयोग कहाँ होता था, आपको पता है कुदाल का प्रयोग पहाड़ी क्षेत्र में होता है और वहाँ के लिए यही बेसिकली अच्छा होता है। उसके बाद सिंचाई माध्यम विकसित हुए, कुएँ तालाबों का निर्माण करवाया गया। ये सब पॉइंट्स आप लिख सकते हो, आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना पड़ेगा, तब जाकर फ्रेंड्स आपको फोर मार्क्स मिलेंगे। तो बेसिकली मैंने आपको आंसर लिखने का तरीका भी बताया अभी। अब चलते हैं भूमिदान। फ्रेंड्स भूमिदान पर बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्शन हो जाता है, क्योंकि भूमिदान जो है ब्राह्मण या सन्यासियों को दिए जाते थे और भूमिदान महिलाएं नहीं कर सकती थी, क्योंकि धर्मशास्त्र के अनुसार महिलाओं को भूमि पर स्वतंत्र अधिकार प्राप्त नहीं थे। अगर आप भूमि के स्वतंत्र अधिकारी ही नहीं हो तो आप भूमि दान कैसे कर सकते हो? लेकिन प्रभावती गुप्त, जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी, ने भूमिदान किए, हमें उनके विवरण मिलते हैं। तो क्वेश्चन उठता है, अगर महिलाओं को भूदान करने की अनुमति नहीं थी तो प्रभावती गुप्त ने भूदान कैसे किया? तो फ्रेंड्स इसके दो रीज़न बन जाते हैं। एक तो वह रानी थी, और हो सकता है कि रानी थी इसलिए उनके पास भूमि थी, स्वतंत्र अधिकार था उनका भूमि पर। और दूसरा ये भी हो सकता है कि धर्मशास्त्र सभी स्थानों पर समान रूप से लागू न होते हों। हो सकता है कि धर्म, क्योंकि जो प्रभावती गुप्त हैं वो दक्षिण की साइड थी, हो सकता है कि पूर्व उत्तर की साइड जो है धर्मशास्त्रों का ज़्यादा महत्व रहा हो, दक्षिण में इनको इतना ना माना जाता हो। सो फ्रेंड्स इस पार्ट में बस इतना ही। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो फ्रेंड्स लाइक करें, कमेंट करके बताएँ कैसी लगी, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और फ्रेंड्स सब्सक्राइब बटन के पास में एक बेल आइकन होगा, उसे ज़रूर दबा दें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं। Thank you, bye bye. Hey guys, once again welcome to my channel Education Hub. और इस वीडियो में हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ हिस्ट्री का चैप्टर टू राजा किसान और नगर। फ्रेंड्स ये इस चैप्टर का part 3 होगा और पिछले इस चैप्टर के पार्ट्स देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं।
फ्रेंड्स, इस पार्ट में हम करेंगे जो चैप्टर टू में सरदार और सरदारी के बारे में दे रखा है। सरदार और सरदारी में फ्रेंड्स बिल्कुल भी कंफ्यूजन हो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जो डिफरेंस इसमें है वो बहुत माइनर सा डिफरेंस है और वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत ध्यान से देखना। सो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं सरदार के बारे में। सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति होता है। सरदार जो होता है वो एक व्यक्ति होता है जो कि बहुत शक्तिशाली होता है, जिसका पद वंशानुगत हो भी सकता है और नहीं भी। वंशानुगत मतलब पहले उसके दादा, फिर फादर, मतलब ग्रैंडफादर, फादर, फिर वो, फिर उसके सन, इस तरीके से जो वंशानुगत परंपरा चली आती है, दादा, पिता, पुत्र, उसका पुत्र, उसका पुत्र, इस तरीके से जो परंपरा होती है उसे वंशानुगत कहते हैं। तो सरदार जो शक्तिशाली व्यक्ति होता है उसका पद वंशानुगत भी हो सकता है और नहीं भी। अब जो उसको समर्थन करते हैं, उसके समर्थक जो होते हैं फ्रेंड्स, वो उसी के खानदान के लोग होते हैं। सरदार के काम क्या होते हैं, उसे क्या कार्य करने होते हैं, वो मैं भी आपको बता रही हूँ। सो फ्रेंड्स, सरदार का कार्य है विशेष अनुष्ठान का संचालन करना, युद्ध के समय नेतृत्व करना, विवाद सुलझाने में मध्यस्थता की भूमिका निभाना। मतलब जो भी विशेष अनुष्ठान होते हैं उनका संचालन करना, युद्ध के समय अपना नेतृत्व देना, किस तरीके से युद्ध करना है, और विवाद जो होते हैं उनको सुलझाने में मध्यस्थता की भूमिका निभाना, दोनों पक्षों से बात कर कर किसी नतीजे पर पहुंचना, ये सारे कार्य होते हैं फ्रेंड्स सरदार के, और वो जो होता है वो मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं फ्रेंड्स सरदारी की ओर। प्लीज़ ये बिल्कुल भी ना सोचे कि सरदार अगर व्यक्ति होता है शक्तिशाली तो सरदारी कोई शक्तिशाली औरत होती होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सरदारी राज्य को कहा जाता था तमिल क्षेत्र में, जो साउदर्न एरिया है वहां पर सरदारी कहा जाता है राज्य को। जैसे चोल, चेर, पांडे जैसी जो सरदारियां थी, जो राज्य थे, उनका उदय हुआ दक्षिण में। और जो फ्रेंड्स ये चोल, चेरा, पन, पांडे किंग मतलब पांडे राज्य थे, इनके बारे में अगर आगे आप जाके आप पढ़ते हैं, हिस्ट्री पढ़ते हैं, इंग्लिश ऑनर्स करते हैं, वहाँ पर भी इनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, Chola kingdom, Chera kingdom, Pandya kingdom. तो ये राज्य होते हैं फ्रेंड्स, और इन्हीं को सरदारी कहा गया। अब फ्रेंड्स आप लोगों की बुक में दे रखे हैं कि जो जनता थी वो राजा के बारे में कैसा सोचती थी। हालांकि हमारे पास विवरण तो बहुत कम है जो जनता के विचारों को दर्शाएं, परंतु जातक और पंचतंत्र जैसी जो कथाएं हैं उनसे हमें थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त होती है। और गंध तिंदु, ये एक जातक कथा है जिससे पता लगता है कि एक राजा की प्रजा उससे बहुत दुखी रहती थी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा करों की मांग करते थे और वहाँ के लोगों को सही तरीके से अपना जीवन निर्वाह करने के लिए भी पैसे नहीं मिल पाते थे। अब फ्रेंड्स, राजा से प्रजा दुखी रहती थी, लेकिन क्वेश्चन उठता है कि राजा और प्रजा का तनावपूर्ण रिश्ता क्यों था? वो जैसे मैंने बताया कर, क्योंकि राजा बड़े-बड़े करों की मांग करते थे जिससे शासक परेशान थे, नहीं ये गलती हो गई यहाँ पर, जनता परेशान थी या जो भी वहाँ के लोग थे रहने वाले, वहाँ के नागरिक परेशान थे। तो बेसिकली यही तनाव का कारण रहा कि वो बड़े-बड़े करों की मांग करते थे। और फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को सरदार और सरदारी का डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं कि इस टाइम में उपज बढ़ाने के कुछ तरीके सामने आए। ये क्वेश्चन भी आया है टू थाउजेंड एटीन में I think आया है ये, फर्स्ट, फर्स्ट उसमें फर्स्ट टर्म के जो एग्जाम होते हैं उसमें उपज बढ़ाने के तरीके क्या थे। तो फ्रेंड्स, उपज बढ़ाने के तरीके बढ़ने लगे धीरे धीरे। क्या हुआ कि हल का प्रचलन शुरू हो गया। बेसिकली एग्जाम में क्वेश्चन I think ये था कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उपज बढ़ाने के कौन-कौन से तरीके सामने आए। या क्वेश्चन को घुमाकर भी दे सकते हैं फ्रेंड्स, आपके सामने कंफ्यूज नहीं होना है। तो हल का प्रचलन शुरू हो गया फ्रेंड्स। गंगा और कावेरी की जो घाटियां हैं, आपको पता है गंगा भी बहुत, गंगा के आसपास का जो एरिया है वो बहुत उपजाऊ है और कावेरी के आसपास का एरिया भी, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती थी। गंगा एंड कावेरी, वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती थी, तो वहाँ पर खेती करने के लिए या भूमि की जुताई करने के लिए वहाँ पर हल का प्रचलन शुरू हो गया। उसके बाद आता है फ्रेंड्स लोहे के फाल का हल का, लोहे के फाल का प्रयोग। तो फ्रेंड्स जो उपजाऊ भूमि होती है वहाँ पर जुताई करने के लिए लोहे के फाल का प्रयोग होने लगा। जुताई के लिए होता था बेसिकली। ये आपकी बुक में दे रखा है, लेकिन आपको एग्जाम में जब लिखना है तो कैसे लिखना है। मान लो बेसिकली क्वेश्चन फोर मार्क्स का ही आता है, तो आपका फर्स्ट पॉइंट बनेगा हल का प्रयोग, सेकंड पॉइंट बनेगा लोहे के फाल का प्रयोग, थर्ड पॉइंट बन जाएगा आपका कुदाल वाला, कुदाल का प्रयोग, और फोर्थ बन जाएगा सिंचाई माध्यम विकसित करना है, सिंचाई माध्यम विकसित हुए। अब आप ये लिखकर नहीं छोड़ दोगे, आपको एक नंबर मिलेगा मुश्किल से। आपको ये लिखकर हल का प्रचलन उसे अच्छे से अंडरलाइन करके उसके बाद आप यहाँ से लिखना शुरू करोगे हल का प्रचलन कहाँ शुरू हुआ, उसका क्या प्रयोग होता था। सेकंड पॉइंट लोहे के फाल का प्रयोग यहाँ होता था, कुदाल का प्रयोग प्रयोग कहाँ होता था? आपको पता है कुदाल का प्रयोग पहाड़ी क्षेत्र में होता है और वहाँ के लिए यही बेसिकली अच्छा होता है। उसके बाद सिंचाई माध्यम विकसित हुए, कुएँ, तालाबों का निर्माण करवाया गया। ये सब पॉइंट्स आप लिख सकते हो, आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना पड़ेगा, तब जाकर फ्रेंड्स आपको फोर मार्क्स मिलेंगे। तो बेसिकली मैंने आपको आंसर लिखने का तरीका भी बताया अभी। अब चलते हैं भूमिदान। फ्रेंड्स भूमिदान पर बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्शन हो जाता है, क्योंकि भूमिदान जो है ब्राह्मण या सन्यासियों को दिए जाते थे और भूमिदान महिलाएं नहीं कर सकती थी, क्योंकि धर्मशास्त्र के अनुसार महिलाओं को भूमि पर स्वतंत्र अधिकार प्राप्त नहीं थे। अगर आप भूमि के स्वतंत्र अधिकारी ही नहीं हो तो आप भूमि दान कैसे कर सकते हो? लेकिन प्रभावती गुप्त, जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी, ने भूमिदान किए, हमें उनके विवरण मिलते हैं। तो क्वेश्चन उठता है, अगर महिलाओं को भूदान करने की अनुमति नहीं थी तो प्रभावती गुप्त ने भूदान कैसे किया? तो फ्रेंड्स इसके दो रीज़न बन जाते हैं। एक तो वह रानी थी, और हो सकता है कि रानी थी इसलिए उनके पास भूमि थी, स्वतंत्र अधिकार था उनका भूमि पर। और दूसरा ये भी हो सकता है कि धर्मशास्त्र सभी स्थानों पर समान रूप से लागू न होते हों। हो सकता है कि धर्म, क्योंकि जो प्रभावती गुप्त हैं वो दक्षिण की साइड थी, हो सकता है कि पूर्व उत्तर की साइड जो है धर्मशास्त्रों का ज़्यादा महत्व रहा हो, दक्षिण में इनको इतना ना माना जाता हो। सो फ्रेंड्स इस पार्ट में बस इतना ही। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो फ्रेंड्स लाइक करें, कमेंट करके बताएं कैसी लगी, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और फ्रेंड्स सब्सक्राइब बटन के पास में एक बेल आइकन होगा, उसे ज़रूर दबा दें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं। Thank you, bye bye.